हेलो गाईज वेलकम बैक टो मैं चैनल रसोई आपकी जायका हमारा आज हम आए हैं गुमने के लिए लखनव जू के अंदर चुकि बहुत पुराना और काफी बड़ा जू है तो चले दोस्तों देखते हैं में जू में कौन-कौन से जानवर देखने के लिए मिलते हैं और हम आपको भी दिखाते हैं और साथ में आपको वीडियो मेरी पसंद आए तो उसे लाइक शेयर करना और अगर अभी तक मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर लें मेरा चैनल है रसोई आपकी जायका हमारा तो चले दोस्तों आगे हम बढ़त टिकर चार्ड असी असी रुपया पर परसन का टिकर चार्ज पड़ता है तो यहां पर आपका टिकर पहले चेक होगा उसके बाद आप अंदर जा सकते हैं कि पहले आपको इसके से स्टैची तिकता बढ़ियां जानवरों कर देख रहा है जिराब देखो भाई बच्चे तो बहुत बच्किकर है जिराब के साथ में यहां से आपको रिक्षा और त्वाय ट्रेंज जो चलती है यहां से उसका टिकर काउंटर यहां तो इससे आप पूरी चिडिया घर को घूम सकते हैं इस ट्वाय ट्रेंज पर बैठ के तो यहां से पहले आप टिकत ले ले लेंगे उसके बाद इस ट्वायटर में बैठ सकते हैं यहां टिकर काउंटर पर हमने पूछा तो उन्हों बताया कि 15 रुपया बच्चो का यहां यह दिख्षे वाले पर अगर चिडिया घूमना चाहिए उसका क्या चार्ट पड़ता है पर अगर आप इस पर बैड़ के घूमना चाहते हैं तो इसे भी आप चिडिया घर पुड़ा गूंटर पाप कि अ अब हम पोच गया सुतर मुर्व के पास में और देख सकते हैं आप की सुतर मुर्व पता निक्या मिट्टी में खोद खोद के खाए पड़ा है तब तक इसका दूसरा वाला दोस्त भी आ गया है तो यह देखिए दो के दोनों सुतर मुर्व कैसे अपने प्लाय हुए है और उसके बाद ये है कोई एक लायन टेल मंकी करके है तो इसका आप फर देख सकते हैं बिल्कुल पूरा इसके फेस पर भरा हुआ है उपर तक पुड़ा अच्छा लग रहा था देखने में अगल करें है तो दोस्तों आगे हम आच उके हैं टाइगर के बाड़े के पासा में तो आप देख रहे हूँ यह इधर से उधर उधर से इधर कि यह पड़ा है पहले तो जब हम लोग यहां पहुचे तो यह सो रहा था और अभी यह थोड़ा भीड देखा है तो इधर उधर कि यह पड़ा है और अगर आप इसके बारे में पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर पूरा डिटेल में लिखा वाँ आप पढ़ भी सकते हैं यह देखो भाई यह देखो यह है असली टाइगर लोगों को देखे पतारी घबरा रहा है या गुसरा कर रहा है अभी थोड़ी दहार अपी लगा देता है यह सबसे बड़े साइज का टाइगर है लग रहा है इसकी साइज देखो कि अब कर दो लिया है वाँ अब कर देखे लिए अब इस देख सकते हैं आप जू के अंदर जगर जगर पर यह जो मैप लगाए गए हैं इससे एक के फाइदा है कि आपको कि साइट के जानवर देखना है तो आप आराम से जागर के देख सकते हैं तो यह देखो बाई आ चुके हैं हम जिराफ के बाड़े के पास में यह जू का सबसे बड़ा जानवर है इसकी गरदन देखो बाई कितनी लंबी है सुराही जैसी और यह गरदन उपर करके पत्तो को भी खा रहा है और हम लोगों के पास भी बिल्कुल आ गया है कि हमारी कोश दे रहा है बराबर से और दूसरी चीज कि अगर आपको किसी जानवर को जू से एडाप्ट करना है तो आप यहां पर पूछ करके उसे एडाप्ट भी कर सकते हैं और यहां पर चिडिया घर का जो पूरा दिन घूमने का टाइम होता है वो सुबह आठ बजी से साम की च इसकी आखे देखो भाई यह कैसे देख रहा है आखे खोल के देख रहा है कि यह हमें मिल जाए से इनको आप का जाए इस देख रहे हैं इनके दाथ तो देखो दाथ किस तरह से हैं कितनी नुपेले नुपेले दाथ है इनकी खाल बहुत ही मजबूत होती है और इनकी चौर उपर का हिस्सा इंका और यह हमें भी देख रहा है यह उपर आख खोल करके देख रहा है अभी आख ढख लिया इसको मौका लग जाए तो यह आपको शिकार भी कर सकता है तो भाई आगे आगे हम आचुके हैं काला अम्रिक के बाड़े की पास में तो यह देखी यहां पर हिरन भी है और भारा शिंगा भी है सफीद भारा सिंगा वी थे आपको दिखा रहा है यह देखिए इन चोटा सा बच्चा है और छोटी-चोटी बच्चे इन सबके तॉड र जग रहे हैं से सब देखने में सर्दी से बढ़ने के लिए तो यह गरम होते हैं सर्दी है तो यह देखे भाई यह है राज हंस इंडियन एयर फोर्स का प्लेन जो कि यहां पर रखा हुआ है और दूसरी चीज कि कोई भी पब्लिक हॉलिडे होने पर यहां पर म्यूजियम बन रहता है तो हम आपको उसका वीडियो नहीं दिखा पा रहे हैं और यह है यहां की कैंटीन कैंटीन तो अच्छी है यहां पर नास्ता वास्ता अच्छा मिलता है लेकिन कोसीज करें आपकी आप अपना नास्ता अगर कुछ लेके आ सकते हैं तो साथ में लेके आए क्योंकि रेट यहां पर जू के अंदर थोड़ा महंगा मिलता है तो आप अपने साथ ले आतें तो ज्यादा अच्छा है और प्लास्टिक बैग का यूज ना करके आप कागज के बैग का यूज करें और उसके बाद ये देखो भाई ये हम आ गए है सफेद टाइगर के बाड़े के पास में कितना सुंदर लग रहा है ये सफेद टाइगर और है भी इदर से उधर इदर से उधर वो रैम्पवा कर रहा था तो दोस्तों आगे हम चल रहे हैं शेर के बाड़े के पास में इसे हम कहते हैं जंगल का राजा शेर तो ये देखो भाई ये है बबब शे और ये कितने आराम से शान से सो रहा है इसको बढ़ियां धूप लग रही ह और आप हमें कमिन बताएं कि आपने कभी बबर शेर की आवाज सुनी है तो वो हमें ज़रूर बताएं कमिन में इसके बाद हम आपको ले चल रहे हैं मशली घर के पास में और दिखाते हैं आपको कितनी रंग बिरंगी मशलिया हमें देखने को मिली है अच्छा यह है उल्लू इसको आप ध्यांज देखेगा यह अपनी एक आँख पता नहीं आँख मार रहा था क्या कराएं देखे बहुत ध्यांज देखेगा आँख जबगाए पड़ा है और उसके बाद यह है साही इनके काटे जो होते हैं वह बहुत इनुकेले होते हैं यह अपने काटे से ही वार करती हैं तो इन्हें हम साही बोलते हैं कि अधर बच्चों का जूला जूल सकते हैं बड़ियां मस्ती कर सकते हैं और आप अगर खाने माने के लिए अगर आप प्लास्टिक का लेकर आते हैं तो आप प्लास्टिक का लेकर आते हैं तो आप यहां पर कोई भी चीज खाए पिए तो कोशिश करें कि सामान आप डस्विन में ही डालें तो अच्छा है कि आप जू को गंदा ना करें तो दोस्तों यह देखे यह है बहुत ही खुबसूरत रंग बिरंगे पैरिट और साथ में यहां पर यह चीज चाहार तो बहुत ही जादा अच्छी लग रही है चोड़ी चोड़ी चीजिए हैं तो भई दोस्तों बहुत जादा मेंद करके हमने यह वीडियो आपके लिए त्यार किया है तो वीडियो आपको कैसी लगी इसे आप हमें कमेंट में जरूर बता है झाल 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 झाल